बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, मैं हूं मरियम और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Shopping With Maryam। आज आपके साथ इस वीडियो में ओवन शेयर कर रही हूँ। ये है single burner oven, double burner oven और stove top oven. Stove top oven means कि इसको आपने चूल्हे के ऊपर रख के यूज़ करना है। इसके ना नीचे कोई बर्नर है ना ऊपर बर्नर है इसके, और इसको आपने अपने घर के स्टोव के ऊपर रख कर यूज़ करना है। जिस तरह से आप खाना बनाते हैं, कुकिंग करते हैं, तो पतीली को उठा के आप अपने स्टोव के ऊपर रखते हैं, इस तरह से इस ओवन को रखना है। उसके बाद है single burner oven. आप इस वीडियो में देख रहे हैं जिसकी रूफ़ ऊपर से बिल्कुल प्लेन है उसको कहते हैं single burner oven, यानी उसके सिर्फ नीचे ही बर्नर लगा हुआ है और उसमें गैस का पाइप कनेक्ट होगा। ये आप लेफ़्ट साइड पे देख रहे हैं शीट्स के पास, ये single burner oven है और इसके नीचे एक छोटा सा बर्नर लगा दिया गया है ताकि कस्टमर अलग से गैस पाइप कनेक्ट करके इसको कहीं भी रख के इसमें बेकिंग कर सकते हैं। उसके बाद है ये double burner oven. ये जो ऊपर आप देख रहे हैं ये हीटर लगा हुआ है, नीचे बर्नर ऊपर हीटर, इसको कहते हैं double burner oven. और इसमें भी बहुत ही ज़बरदस्त बेकिंग होती है। इसमें भी आपने क्या करना है, गैस का पाइप कनेक्ट करना है। अब ये तीन ओवन इसलिए बनवाए गए। सबसे पहले हमने स्टार्ट में चूल्हे के ऊपर रखने वाला ओवन इंट्रोड्यूस करवाया था। फिर कुछ कस्टमर्स की डिमांड थी और कुछ आइडियाज़ भी थे कि चूल्हे के ऊपर रख के हम ओवन यूज़ करते हैं तो फिर हम कुकिंग नहीं कर सकते उस टाइम में, तो ऐसा कुछ होना चाहिए कि कुकिंग भी कर सकें हम और साथ में बेकिंग भी। तो फिर इसी ओवन की हाइट को थोड़ा सा बढ़ा के इसके नीचे ही बर्नर लगा दिया गया है और फिर आप गैस का पाइप कनेक्ट करके कहीं भी रख के इसमें आप बेकिंग कर सकते हैं। यानी आपने एक कनेक्शन इसके अंदर करना है और एक आपके स्टोव के अंदर तो हुआ हुआ होता ही है, तो आप कुकिंग भी कर सकते हैं, बेकिंग भी कर सकते हैं। उसके बाद फिर जो प्रोफेशनल बेकर्स हैं उनकी डिमांड थी कि हमें इस तरह का इलेक्ट्रिक ओवन की तरह का ही ओवन चाहिए, लेकिन उसमें ऊपर भी तो होना चाहिए हीटर। तो फिर यह है कि कुछ टाइम बाद हमने फिर ये वाला ओवन सेल करना स्टार्ट किया, यानी नीचे बर्नर और ऊपर हीटर, ऊपर से ज़्यादा अच्छा कलर देने के लिए। वैसे इस ओवन में बेहतरीन कलर आता है, चाहे आप इसको चूल्हे के ऊपर रख के यूज़ करें या आप single burner वाला लें, बेहतरीन कलर आता है, अलग से हीटर की ज़रूरत नहीं पड़ती। मेरे अपने पास भी यही ओवन है, लेकिन अब कस्टमर की डिमांड है कि उसे ऊपर भी चाहिए, तो फिर ये हर कस्टमर अपनी मर्ज़ी से ओवन ऑर्डर कर सकते हैं। अगर double burner लेना चाहते हैं double burner ऑर्डर कर दें, सिंगल चाहिए या stove top चाहिए, कोई भी आप ऑर्डर कर सकते हैं। ये अंदर से आप देख लीजिए, ओवन के अंदर टू ट्रेज़ हैं। इसमें जितने भी ओवन रखे हुए हैं सबका साइज़ सेम है। अंदर से सिर्फ एक ओवन बिग साइज़ का ऑर्डर पे बनवाया है किसी ने मुल्तान सिटी से, तो वो सब डिटेल अपने ऑर्डर की इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। इसके अलावा ये Karachi के ऑर्डर है, इसमें कुछ एक शेखूपुरा का ऑर्डर है, इसमें Multan का ऑर्डर है और Rawalpindi का ऑर्डर है और एक सिटी और है, वो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो उसकी स्लिप भी मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी ताकि आप देख सकें कि ये कस्टमर्स ने advance payment पर मुझे ऑर्डर बुक करवाए थे और अल्हम्दुलिल्लाह उनके सिटी के लिए ये पार्सल बुक हो चुके हैं और तीन से चार दिन पाँच दिन के अंदर उनको ये पार्सल मिल जाएंगे। ये बिग ओवन है, Double burner oven, यानी इसके नीचे बर्नर ऊपर हीटर। ये जो आप देख रहे हैं हीटर है और ये हीटर कभी ब्लैक कलर में होता है, कभी जैसे आप देख रहे हैं इसी तरह से डिलीवर कर दिया जाता है। तो यूज़ करना बहुत ही इसको इजी है। ये इसकी लेंथ है, वो उसकी विड्थ थी जो आपने पहले देखी, और हाइट भी तकरीबन इसकी ट्वेंटी या ट्वेंटी वन इंचेस में होती है। ट्रे का साइज़ है फोर्टीन बाई टेन इंचेस। ये नीचे रखा हुआ ओवन, ये बिग साइज़ ओवन है। इसकी डिटेल इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करूँगी। अभी हम इसके यूज़ पे बात करते हैं, किस तरह से इसको यूज़ करना है। अगर आप चूल्हे के ऊपर रखने वाला ओवन ले रहे हैं तो सबसे पहले आपने अपने घर का स्टोव ऑन करना है, फ्लेम ऑन करना है। फिर आपने उस फ्लेम को दम की आंच से ज़रा सी ऊपर आंच पे सेट करना है। फिर आप जिस तरह पतीली को उठा के रखते हैं चूल्हे के ऊपर, इसी तरह से आपने चूल्हे के ऊपर रखने वाले ओवन को, यानी एक बॉक्स टाइप ओवन है, उसको उठा के आपने अपने घर के चूल्हे के ऊपर रखना है। टेन मिनट प्री हीट करना है, दम की आंच से ज़रा सी ऊपर आंच पर ही आपने उसको प्री हीट करना है। और जब वो प्री हीट हो जाए तो फिर आपने जो भी बैटर उसमें बेक करना है, पिज़्ज़ा, केक, बिस्किट या जो भी आप बेक करना चाहते हैं, वो मोल्ड आप इसके अंदर रख दें और आँच आपने दम की आँच से ज़रा सी ऊपर वो ही रखनी है। और अगर कुछ कस्टमर्स टाइम नोट करके बेकिंग करते हैं, लेकिन अगर आपको इशू हो रहा है कि बेकिंग नहीं हो रही है या टाइम ज़्यादा लग रहा है, तो फिर आप ये कर सकते हैं कि अलग से ओवन थर्मामीटर परचेज़ कर सकते हैं। थर्मामीटर से ये होता है, ओवन की ट्रे के अंदर आप थर्मामीटर रख दें और वो आपको बता देगा थर्मामीटर कि कितना टेम्परेचर है ओवन का। अगर ओवन का टेम्परेचर 150 डिग्री पर है तो इसका मतलब कि आपने आँच ज़रा सी तेज़ करनी है, ज़रा सी, बिल्कुल ज़्यादा नहीं। फिर 180 पर जब टेम्परेचर शो कर दे तो आप समझें आपका ओवन बेकिंग के लिए रेडी है और आप इसमें अपना जो भी आप बेक करना है वो आप इसमें मोल्ड रख कर गेट बंद कर दें। और टाइम है जैसे केक पच्चीस से तीस मिनट, पिज़्ज़ा बीस पच्चीस मिनट, बिस्किट भी पच्चीस तीस मिनट, इस तरह से टाइमिंग है। तो आप लास्ट फाइव मिनट्स जब रह जाएं तो आप गेट खोल के चेक कर सकते हैं कि आपकी आइटम्स बेक हुए या नहीं हुए। और नीचे की ट्रे को ऊपर और ऊपर की ट्रे को आप नीचे भी कर सकते हैं। ये है चूल्हे के ऊपर रखने वाले ओवन का यूज़। और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मैं दूसरे ओवन की डिटेल शेयर करूँगी। अल्लाह हाफिज़।